ब्रूसिलोसिस एक प्रजनन रोग है जो मवेशियों में फैलता है यह गाई एवं भैसों का संक्रामक रोग है ब्रूसिलोसिस से संक्रमित पशूओं के लक्षन है बांचपन, प्लिसेंटा या जेर का रुकना, मरा हुआ बच्चा पैदा होना या कमजोर बच्चों का पैदा होना आदी यह एक तेजी से फैलने वाली बिमारी है तथा पशू पालकों को इस रोग के कारण भारी नुकसान का सामना करना पड़ता है यह रोग एक बार पशू में होने पर हमेशा बना रहता है तीका करण करके ही रोग को नियंतरत किया जा सकता है राश्ट्रिय पशू रोग नियंतरन कारिकरम के अंतरगत ब्रूसेलोसिस टीका करण कारिकरम भी गाई और भैस को शामिल किया गया है इसके तहट पशू की पहचान के लिए उनके कान पर टाग लगा कर inaph.nddb.coop पर रेजिस्ट्रेशन किया जाता है हर पशू का vaccination card बनता है जिससे उसको लगने वाले टीके का सही ब्यवरा मिल पाए अपने पशू को टाग लगवाना हर किसान की जिम्मेदारी है इससे पशू पर उनका मालिकाना हक साबित करने में आसानी होती है और टाग लगने के बाद पशु सरकारी रेकॉर्ड में दर्ज हो जाता है जिससे उन्हें सरकारी योजनाओं का लाब भी आसानी से मिलता है